हेलो दोस्तों, आपका स्वागत है Ranju ki Rasoi में। आज बनाएँगे कच्चे आलू का chips. ना ही हमें धूप में सुखाना है और ना ही उबालना है, जो बहुत जल्दी बनकर रेडी हो जाता है। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। तो देखिए, हमने ये पाँच कच्चे आलू लिए हैं, जिसे धोकर अच्छे से लिया है और इसको छील लेंगे। सारे आलू का छिलका हम निकाल लेंगे। तो देखिए, बहुत इजी तरीके से छिलका आलू का निकल जाता है बहुत जल्दी। इस तरीके से सारे आलूओं को हम छील लेंगे और साफ़ पानी में एक बार दोबारा से इसको धो लेंगे। तो देखिए, हमने आलू छील कर रेडी कर लिया है। अब इसे सारे आलू को इस तरीके से छील के हम पानी में डाल देंगे, ठंडे पानी में, और पानी से निकाल लेंगे सारे आलू को। और एक साफ़ कपड़े से हम इसे पोंछ लेंगे। कॉटन के कपड़े से या किचन टॉवल से आप इसको अच्छे से पोंछ लें ताकि इसमें थोड़ा भी पानी ना रहे। देखिए, इस तरीके से हम इसे किसी भी कॉटन के कपड़े से एकदम अच्छे से पोंछ लेंगे, थोड़ा भी पानी इसमें ना रहे। सारा आलू हम इसी तरीके से पोंछ कर रेडी कर लेंगे। तो देखिए, हमने सारे आलूओं को पोंछ लिया है। अब एक थाली लेंगे और थाली में ही कॉटन का कपड़ा हम बिछा लेंगे, जिससे हम आलू का chips कट करेंगे। तो जितना उसमें मॉइस्चर रहेगा सब एक कॉटन का कपड़ा सोख लेगा और हमारा chips बिल्कुल सूखा रहेगा। तो देखिए, इस तरीके से सारे आलूओं को ग्रेट कर लेंगे। आप चाकू से भी कट कर सकते हैं या इस तरीके का ग्रेटर है आपके पास तो उससे भी ग्रेट कर सकते हैं। और जब भी बच्चे मांगे तो आप फटाफट बनाकर दे सकते हैं ये आलू का chips. देखिए, हमने सारे आलूओं को इस तरीके से कट कर लिया है और दूसरा कॉटन का कपड़ा लेंगे और ऊपर से इस तरीके से सारा इसका जो मॉइस्चर है अंदर का वो सारा पोंछ लेंगे। अब एक कटोरी लेंगे, उसमें थोड़ा सा पानी लेंगे, उसमें थोड़ा सा नमक डालेंगे, अच्छे से नमक को घोल लेंगे। देखिए, अच्छे से नमक को घोल लिए हैं। अब इधर कढ़ाई में तेल गरम हो गया है और तेल हमको एकदम बढ़िया गरम चाहिए। और तेल गरम हो जाने के बाद गैस का फ्लेम मीडियम पे रख देंगे और सारे chips को एक एक करके इस तरीके से इसमें डाल देंगे। देखिए, इस तरीके से सारा chips हम इसमें डाल देंगे। और गैस का फ्लेम हमें मीडियम रखना है, हाई नहीं रखना है। तेल गरम हो जाने के बाद बढ़िया से अगर तेल गरम हो जाए तो गैस के फ्लेम को मीडियम कर दें। और देखिए, इस तरीके से सारा उसमें डालकर दोनों साइड से पलट के पकाएँगे। और इसी तरीके से सारा chips हम छान कर रेडी कर लेंगे आलू का। तो आप ये chips कभी भी बनाकर खा सकते हैं और कभी भी बनाकर बच्चों को दे सकते हैं। तो देखिए, इस तरीके से सारे chips को हमने छान लिया है।
और नमक का पानी जो था थोड़ा सा इसमें हम नमक का पानी डाल देंगे कि हमें ऊपर से नमक मिलाने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। हम ऊपर से नमक डालते हैं तो नमक कहीं ज़्यादा कहीं कम हो जाता है और अगर इसी में हम नमक डाल देंगे तो हमारे सारे chips में अच्छे से नमक मिल जाएगा। अलग से हमें नमक मिलाने की ज़रूरत भी नहीं पड़ेगी। और देखिए हमने सारे chips को छान कर रेडी कर लिया है। देखिए हमने chips को छान कर रेडी कर लिया। अब इसको निकाल लेंगे प्ले, एक प्लेट में। तो देखिए एक प्लेट में हमने सारे chips को रख लिया है और ऊपर से इसमें हम थोड़ा सा फ्लेवर के लिए चाट मसाला डाल देंगे। आप कोई भी मसाला डाल सकते हैं जो भी आपको पसंद हो। भुने हुए जीरे का पाउडर, चाट मसाला, पुदीना मसाला, आप कोई भी मसाला डाल सकते हैं। देखिए ऊपर से थोड़ा सा चाट मसाला डालेंगे और थोड़ा सा मिर्ची का पाउडर डालेंगे। अगर बच्चों को दे रहे हैं तो ऐसे ही आप दे सकते हैं क्योंकि उसमें पहले से ही नमक है तो उस पर कुछ डालने की ज़रूरत नहीं है। आप ऐसे ही बच्चों को दे सकते हैं। अगर बड़ों को खाना है तो थोड़ा सा मसाला और मिर्ची का पाउडर डाल दें तो काफ़ी टेस्टी बन जाता है और काफ़ी क्रिस्पी भी बना है। तो देखिए कितना क्रिस्पी है ये। रेसिपी पसंद आए तो लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। फिर मिलते।